नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने विश्लेषण के लिए आई हुई है। आप पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली आज विवेचना के लिए रियल हथेली है। और एक चीज हथेली में सबसे अलग है, बहुत कम हथेलियों में ऐसा दिखाई देता है और बहुत बड़ी खासियत है ये। आप अगर देखेंगे इस हथेली में जो उंगलियाँ हैं, क्योंकि उंगलियाँ हथेली की जो होती हैं ये हमारे जीवन में बड़ा महत्व रखती हैं, ठीक है ना। अब इसका झुकाव देखो आप, ये कहाँ को झुक रही है, ये भी झुक रही है और ये भी झुक रही है। मतलब सभी उंगलियों का जो झुकाव दिखाई दे रहा है ये गुरु पर्वत की तरफ दिखाई दे रहा है, इस उंगली की तरफ दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि आपके विचारों में स्वतंत्रता है और हमेशा आपके विचारों में स्वतंत्रता पाई जाएगी। अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा, सीधी सी बात है, ये गुरु पर्वत से प्रभावित हो रही है तो लीडरशिप की जो क्वालिटी है आपके अंदर जबरदस्त रहेगी और इसका बहुत बड़ा फायदा आपको मिलेगा। अब दूसरी सिचुएशन देख लो हथेली में, ये बहुत शानदार है, देख लीजिएगा आप एक बार। हथेली का आकार यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरी तरह से आयताकार है। तो जो करियर का मामला है आपका, उसको अगर हम देखते हैं तो जिसमें बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें मस्तिष्क से ज़्यादा काम चलता हो, ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगा। ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा तरक्की देने वाला रहेगा और इस करियर में आप बहुत बड़ी कामयाबी को हासिल करेंगे, इसके बजाय कि शारीरिक मेहनत जिसमें ज़्यादा करनी पड़ती हो। दूसरी बात, यकीन मानिएगा सकारात्मक सोच आपके अंदर हमेशा हावी रहेगी। पॉजिटिव सोच, पॉजिटिव विचार, कुछ नया करने की क्रिएटिविटी आपके अंदर हावी रहेगी और यही चीज़ है जिसके दम पे आप जीवन में सफल होंगे।
तीसरी बड़ी बात देखिएगा, फिर मैं पूरी हथेली पे आता हूं। यहाँ पे ये आपका बुद्ध का पर्वत है, बुद्ध वाणी का कारक है, हमारी तन की जो सुंदरता है, और आज के युग में तन की सुंदरता भी बहुत जरूरी है, खासकर आप अगर मार्केटिंग के क्षेत्र में हो, खासकर आग, आप अगर बहुत बड़ी कंपनियों में अच्छे लेवल पे हो, तो आपकी तन की सुंदरता, आपकी एनर्जेटिक स्वभाव बहुत ज़्यादा महत्व रखता है। और आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं इस बारे में, जो मार्केट में रिसर्च करते हैं या बड़े पदों पे हैं, ठीक है ना। अब इसकी उंगली देखो, ये पूरी तरह से झुक रखी है। मनी इस भौतिक युग के दौर में ये शानदार परिणाम है धन कमाने की ललक। और उससे भी बड़ी बात क्या है कि इसके पहले पौरों से ऊपर की ओर जा रही है। ये बहुत ही अच्छा माना जाता है। आपके अंदर एक उत्कृष्ट व्यापारी के गुण हैं। उत्कृष्ट व्यापारी के गुण मतलब आ, जिसको हम कहते हैं ना सेल्स और मार्केटिंग की समझ आपके अंदर जबरदस्त है। जो कम्युनिकेशन स्किल्स है, इसके दम पे आप बहुत बड़ी सफलता हासिल करेंगे, स्पष्ट दिखा रहा है। और ऐसा व्यक्ति निश्चित तौर पे अगर आप देखें, अगर व्यापार करे तो अच्छा खासा व्यापार करता है। और ऐसा व्यक्ति अगर नौकरी भी करता है, चाहे वो प्राइवेट क्षेत्र हो चाहे वो सरकारी क्षेत्र हो, ये व्यक्ति अधिकारी लेवल का व्यक्ति होता है और उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति होता है। क्यों होता है? क्योंकि इस व्यक्ति की जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसके दम पे ये सफल होता है। वाणी की ताकत होती है, अपने बलबूते पे कुछ करने वाले गुण होते हैं। इस कारण से ये व्यक्ति निश्चित तौर पे जो है सफलता पाता है। और यही आपके सफल होने की यहाँ पे राज दिखाई दे रहा है। एक खूबसूरत चीज और है आपकी हथेली में। पहले बुद्ध पर्वत की ओर चला जाए। बुद्ध पर्वत को थोड़ा आपने नॉर्मल करना है, ज़्यादा उठ रहा है तो कभी-कभी ये चीज़ों में अनबैलेंस कर लेता है। तो इसके लिए हरी सब्जी है, हरे फल हैं, हरी दालें हैं, इसका ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें। और अगर सुबह नहाते हैं आप और कोई अगर परफ्यूम डालते हैं शरीर में, तो कोशिश करें कि चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम आप डालें। और एक हरा रुमाल अपनी जेब में या ऑफिस के बैग में हमेशा रखें, उसको यूज ना करिएगा, केवल सिंबल के तौर पे रखिएगा। और रात्रि के समय बारह बजे से पहले कोई एक समय चुन लें और कम्बल के आसन पे बैठ के रुद्राक्ष की माला से पश्चिम दिशा की मुख तरफ़ मुख करके एक माला गायत्री महामंत्र का जाप करें। दुनिया का सबसे बड़ा मंत्र जो है, जिसको ब्रह्म शास्त्र कहा गया है, वो केवल गायत्री मंत्र है। इस एक मंत्र को करने से सभी प्रकार की साधनाएँ पूरी होती हैं और हर प्रकार के फलों की प्राप्ति होती है। और शास्त्रों में गुप्त तरीके से ये भी कहा गया है कि मंत्र जपते समय, महागायत्री मंत्र जपते समय जिस चीज़ की कामना की जाती है, वो चीज़ प्रत्यक्ष तौर पे व्यक्ति के जीवन में आती है, प्राप्त हो जाती है। तो अगर आप ये काम निश्चित रूप से मन से करते हैं, जबरदस्ती नहीं, केवल अगर मन लगता है आपका एक माला रोज रात्रि के समय अगर आप कर सकते हैं पश्चिम दिशा की तरफ़ मुख करके, तो निश्चित तौर पे आपको बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल होगी। और यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रही है, जैसा आपका बुध है, एक समय ऐसा आ रहा है आपके जीवन में कि जिस काम में भी आप हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करने वाले हैं। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझेंगे और अगर योजना बनाकर चलें तो बहुत बड़ा फायदा आपको जीवन में होगा। एक चीज आपके अंदर अच्छी है बुध के कारण कि जो काम आप प्रारंभ कर लेते हैं उसे कभी भी अधूरे में नहीं छोड़ते हैं, पूरा अवश्य करते हैं और ये खासियत आपको जो है जरूर तरक्की देगी। यहाँ पे देखेंगे कि बुध का पर्वत अच्छी स्थिति में आ रहा है, निश्चित रूप से जो है थोड़ा ईगो प्रॉब्लम तो रहेगी आपके अंदर, बुध अभी पूरी सामंजस्य में नहीं है, लेकिन सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानेंगे और कहीं ना कहीं व्यापार से संबंधित कार्यों में विशेष सफलता की आपको प्राप्ति होगी। ठीक समय की आपको तलाश रहती है और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में भी आप दक्ष हैं, ये अच्छी चीज दिखाई दे रही है। एक चीज और देखिएगा, फिर हम पूरी हथेली पे जाते हैं। यहाँ पे ये भाग्य स्थान है और इसकी उंगली जब इस प्रकार से एक सही अनुपात में खड़ी होती है और इसकी तरफ गुरु की तरफ झुकती है तो ऐसे लोगों का जो भागा दौड़ी वाला काम होता है वो कम रहता है। ज़्यादातर बैठ करके मानसिक कार्य ये लोग करते हैं, ऐसा कार्य इनको मिलता है और अपने कार्यों में ये शत प्रतिशत सफल होते हैं। समय आता है, ठीक है ना। दूसरी बात, ऐसे लोगों का जो मानसिक क्षमता होती है, जो दिमाग की ताकत होती है, वो पावर जबरदस्त रहती है आपकी है। और ये उंगली भी गुरु की इसी तरफ झुकी हुई हो तो ये लोग धार्मिक भी होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान होते हैं और इनकी जो आध्यात्मिक क्षमता है वो जबरदस्त रहती है और भाग्य का इन लोगों को खूब साथ मिलता है। भले ही कुछ समय इनको जो है उतार चढ़ाव झेलना पड़े, कुछ समय संघर्ष झेलना पड़े, लेकिन जब भाग्य चमकने बैठ जाता है तो जबरदस्त रूप में चमकता है। वो यही दिखाई दे रहा है। गुरु के कारण, देवगुरु बृहस्पति के कारण, बृहस्पति महाराज जी के कारण स्वाभिमानी रहेंगे, लेकिन विवेक बहुत अच्छा रहेगा। दूसरों की मदद भी बहुत अच्छी तरह से करेंगे और इससे आपको ही लाभ होगा। जितनी आप दूसरों की मदद करेंगे उससे दुगना लाभ आपको होगा। उसको तो होगा ही, आपको ज़्यादा होगा। एक अच्छी नॉलेज आपके अंदर है बृहस्पति के कारण, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल व्यक्ति हैं आप और भाग्यवान भी हैं। सौभाग्य की प्राप्ति बहुत जल्दी होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये आपकी हथेली में चीज़ें अच्छी हैं। अब एक बेहतरीन चीज़ और देख लीजिएगा, फिर मैं हथेली का शानदार विश्लेषण करता हूँ। यहाँ पे गुरु देख लीजिएगा आप, इस प्रकार से, इस प्रकार से लकीरें जा रही हैं, इस प्रकार से लकीरें जा रही हैं और ये लकीरें जा रही हैं। ठीक, ये गुरु आपका एक सही स्थिति में, लेकिन थोड़ा परिवार को लेके हल्की चिंताएँ जरूर हैं, कुछ समय तक बनी रहेंगी, लेकिन ज़्यादा कुछ परेशान नहीं करेंगे। हाँ, खासकर दाम्पत्य जीवन का थोड़ा सा ध्यान रखें। दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसके भोग करने में हल्की सी परिस्थितियां सामने आ सकती हैं। ये जो लकीर है ये हृदय रेखा पे आके मिल रही है और इसका परिणाम कहीं ना कहीं आपको भुगतना पड़ सकता है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। बाकी गुरु आपका बहुत शानदार स्थिति में है, चतुष्कोण बना रहा है इसमें। चतुष्कोण सूर्य के प्रबल होने पर, सूर्य अभी आपका बहुत कमजोर है, इसका मैं उपाय दे रहा हूं, इस पे आके चीजों को भी बता रहा हूं। सूर्य के यथावत स्थिति में आने पे, सुपरिणाम देने पे निश्चित रूप से ये देखिएगा जो कुशल प्रशासक के गुण हैं आपके अंदर और भी ज़्यादा निखर रहे हैं। चाहे आपने कितने भी साधारण घराने में जन्म लिया हो, फिर भी आप आने वाले समय में अपनी जॉब में अत्यंत उच्च पद तक पहुंचेंगे और अपने ही देश में नहीं, अन्य देशों में भी बड़ा सम्मान पाने वाले हैं। मानी आपको निश्चित तौर पे दो और ढाई वर्षों के बाद या इसके बीच में बहुत बड़ा पद हासिल होने वाला है, अगर आप संजीदा रहें तो, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं वो पद ऐसा होगा कि अपने ही देश में नहीं वरन विदेशों तक आपकी अच्छी खासी पैठ रहेगी और इसके बल पे आप अपने वर्चस्व को हासिल कर लेंगे। लेकिन एक बढ़िया चीज़ दे रही है बृहस्पति आपको, वो बढ़िया चीज़ है कि आपको अपने क्षेत्र में ऐसी नॉलेज रहने वाली है कि उसकी आप टीचिंग तक दे सके। ये आपकी हथेली है और इसके कुछ खास चीज़ें हैं। अब चलता हूं मैं आपकी हथेली की कुछ और चीज़ों पे, इन, इनको मिटा लेते हैं। हमने उंगलियां तो देख ली हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे थोड़ा गैप देख लें उंगलियों का। ये जो गैप है ये थोड़ा नेगेटिव है। ये नेगेटिव कैसे है? जब जब आपकी पत्री में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। ऐसे में आप कई बार दुखी से हो सकते हैं, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी कमी रह सकती है। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे देखें तो अभी दो से तीन वर्षों तक थोड़ा सा आपको संभल कर रहना है। जीवन में थोड़ी सी संघर्ष जरूर रहेगी, चाहे आप कितना भी कुछ कर ले, लेकिन ढाई से तीन वर्षों तक थोड़ा संघर्ष भी रहेगा। और बहुत जल्दबाजी और भावनाओं में आके एकदम बड़ा निर्णय ले लिया तो धन हानि भी होगी। और अभी ढाई तीन वर्षों तक अगर व्यवसाय करने की सोच रहे हैं तो व्यवसाय न करें, व्यवसाय में नुकसान की संभावनाएं रहेंगी। अगर बहुत ज़रूरी हो करना आपको तो कर सकते हैं, वैसे है नहीं लेकिन कर सकते हैं, फिर भी पार्टनरशिप में कार्य न करें। और देखिएगा अभी धन कमाने की जो स्थिति है, जिस प्रकार से आप बहुत बड़ा कमाना चाहते हैं, अभी ढाई से तीन वर्षों तक थोड़ा ज़्यादा मेहनत इसके लिए करनी पड़ेगी। और धन कमाने की जो स्थिति आ रही है वो तीन वर्ष के बाद बेहतरीन और बहुत ही प्रबल रूप में आती हुई दिखाई दे रही है। और ढाई वर्षों के बाद का जो समय है वो बेहतरीन स्थिति आपके जीवन में लाता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत ही कारगर स्थिति लाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी बना रहेगा।
थोड़ा भावुक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, दयावान व्यक्तित्व रहेगा और ये चीज आपको निखारेगी समाज में, सुंदर चीज है। हृदय की लकीर अगर देखते हैं तो धीरे धीरे इन दोनों के बीच में आ रही है, दृष्टि डाल रही है और इन दोनों का प्रभाव इस पे पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे लोग देवता के समान होते हैं, बहुत शानदार, लेकिन महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा रहेंगी, सोच हमेशा बहुत आगे बढ़ने की रहेगी और आपकी इच्छा भी हमेशा एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप पीछे नहीं हटेंगे। जुगाड़ लगाने को मिल जाए जुगाड़ लगाएंगे, किसी का भले ही इस्तेमाल करना पड़े इस्तेमाल कर लेंगे। इन किन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। ये यहाँ पे दिखा रही है आपकी हृदय की लकीर। मस्त हृदय की लकीर पे एक रेखा यहाँ पे आके मिल रही है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। जो मैंने दाम्पत्य जीवन के बारे में बताया है आपको, एक रेखा इस तरह से जा रही है, इसके प्रबल होने पर और इस रेखा से जो मछली का चिन्ह बन रहा है ये स्पष्ट बता रहा है एक जो रहस्यमय विद्याएं हैं इनकी तरफ भी आपका आकर्षण रहेगा, नॉलेज बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छी है, धीरे धीरे आपके जो विरोधी हैं वो आपको कभी भी परास्त नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। मस्तिष्क रेखा आपकी क्रिएटिविटी को बता रही है, आप क्रिएटिव दिमाग के व्यक्ति हैं। आपको बहुत जल्दी लंबी और हवाई यात्रा का मौका मिलने वाला है, वो भी सुखद रूप में, और उसका फायदा भी होगा। और ये चीज़ यहाँ पे बता रही है कि निश्चित रूप से आपको धन लाभ भी विदेश से होने वाला है। आपका बौद्धिक स्तर शानदार रहेगा और निश्चित रूप से ये रेखा बता रही है कि परिवार के प्रति समर्पण की जो भावना है, केयरफुल जो व्यक्तित्व है वो हमेशा बना रहेगा, इसका लाभ भी होगा। एक लाइन यहाँ से निकल करके और ठीक आगे जाती हुई दिखाई दे रही है, ये भी बहुत अच्छा है। भगवान शिव शंकर की बड़ी कृपा है और इनकी वजह से जीवन में जो है आपको निश्चित ही एक स्मूथ तरीके से आगे जीवन जाने वाला है। यहाँ से एक रेखा निकल के इस प्रकार से जा रही है। आने वाले समय में ढाई वर्षों के बाद अगर हम देखें तो एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन आपके जीवन में आने वाला है, इसकी जो है उपलब्धि दिखाई दे रही है। यहाँ से एक रेखा इस प्रकार से जा रही है, यहाँ से जा रही है और यहाँ पे एक त्रिकोण बन रहा है। ये त्रिकोण तीन वर्षों के बाद अपना फल देगा। ये धन की कोठरी है। व्यापार जैसे लाभ आपको बहुत ज़्यादा होगा, आयुष बहुत अच्छा रहेगा और सफलता निश्चित रूप से आपको मिलेगी। लग्जरी जीवन के प्रति बहुत ज़्यादा रुझान बना रहेगा और इसको प्राप्त भी अपने जीवन काल में निश्चित तौर पे करेंगे। जीवन काल का जो प्रारंभिक दौर था वो थोड़ा संघर्ष से युक्त था, लेकिन उसी संघर्ष के बदौलत आप हर सुख पा रहे हैं, हर सुख का भोग भी करेंगे। मणिबंध में जो पहली रेखा है ये बहुत अच्छी है। ये रेखा स्वास्थ्य की रेखा है, आरोग्य की रेखा है और तंदुरुस्ती की रेखा है। धीरे धीरे आपके आरोग्य में सुधार हो रहा है, स्वास्थ्य में बेहतरीन सुधार हो रहा है और तंदुरुस्ती के मामले में आप बहुत अच्छे रहने वाले हैं। दूसरी जो रेखा है ये भी बहुत ज़बरदस्त रूप में आ रही है और ये है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये करियर और धन की रेखा से जो है संबंध रखती है। तो कहीं ना कहीं चाहे धन का मामला है, चाहे संपत्ति का मामला है, इसमें लाभान्वित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तीसरी रेखा देखें तो थोड़ा सा कटती हुई निकल रही है। ये सुख की रेखा है, इसको बहुत अच्छा होना चाहिए, लेकिन उस प्रकार से नहीं है जिस प्रकार से होनी चाहिए। फिर भी आपको मैं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, इसको प्रॉपर तरीके से करेंगे और एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं। इन दोनों क्रियाओं को अगर आप यथावत तरीके से कर सकते हैं तो जरूर करें। निश्चित रूप से अगर मैं कहूं तो फिर आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो जबरदस्त सुख है वो प्रदान होगा। आप इन चीज़ों का सुख बेहतरीन तरीके से भोग पाएंगे। शुक्र का पर्वत अगर हम देखते हैं वर्तमान में बहुत ज़्यादा जालों से घिरा पड़ा है। ऐसे में किसी चीज़ को लेके आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी आपकी दृष्टि से देखें तो परिपूर्णता नहीं है, फिर भी थोड़ा सा अभाव दिखाई दे रहा है। लाख कोशिश करने पर, सारे साधन होने के बावजूद भी जो वास्तविक सुख मिलना चाहिए उस सुख में थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। इन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए एक शानदार उपाय मैं दे रहा हूं, एक प्रकार का व्यायाम है, उसको जरूर करेगा, बहुत अच्छा फायदा होगा।
आपका निम्न मंगल थोड़ा ज़्यादा उठ गया है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा बहुत ज़्यादा हावी हो सकता है। तुरंत गुस्सा हो गए और फिर तुरंत ठंडा हो गया, फिर रियलाइज कर गए कि यार ये तो गलत हो गया, ठीक है ना। उतावलापन को ये दे सकता है, तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसमें मंगल का उपाय दे रहा हूँ, उसको जरूर करिएगा। ऊपरी मंगल आपका बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव आपका निश्चित तौर पे बना रहेगा। इसके बारे में हमने बात कर ली है। फिर भी एक नज़र अगर डालें तो शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में काम करने की सोच रहे हैं या काम कर रहे हैं तो सूर्य के अच्छी स्थिति में आने पर निश्चित तौर पे बहुत बड़ी कामयाबी आपको हासिल होने वाली है, आपको बहुत बड़ा यश मिलने वाला है, उच्च पद की प्राप्ति होने वाली है, ये स्पष्ट दिखा रहा है। शनि भी आपका वैसे ठीक है, लेकिन कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ दे रहा है या कुछ ना कुछ हमेशा ऐसी वजह ये पैदा करने की कोशिश कर रहा है जिससे तनाव की स्थिति बनी रहे, जिससे स्ट्रेस बना रहे। तो इसके लिए, और ये सुबह उठने में आलस ज़्यादा पैदा कर सकता है, परेशानियाँ उत्पन्न कर सकता है, तो थोड़ा सा आलस से बचे और कहीं ना कहीं दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। यहाँ पे देखेंगे तो एक प्रकार की हल्की मछली सी बन रही है और यहाँ पे जो है एक चिन्ह इधर आ रहा है, एक इधर आ रहा है, यहाँ पे इस प्रकार के साइन बन रहे हैं। थोड़ा सा जिस प्रकार से एक स्वतंत्र साइनों को बनना चाहिए उस प्रकार से स्वतंत्र साइन नहीं बन रहे हैं, चिन्ह नहीं बन रहे हैं। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं जितना प्रयास आपके द्वारा किया जा रहा है उन प्रयासों में आप उस प्रकार से सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, जिस प्रकार से उसका पूरा श्रेय और क्रेडिट मिलना चाहिए उसमें कमी दिखाई दे रही है। जो वास्तविक क्वालिटी आपके अंदर है, जो योग्यताएँ आपके अंदर है, उस तरह से अभी चीज़ें उभर नहीं रही है। जिस प्रकार से एकदम निखर के आनी चाहिए थी वो नहीं आ पा रही है। आपकी आर्थिक स्थिति जिस प्रकार से एकदम उच्च स्तर की होनी चाहिए थी उस प्रकार से अभी हुई नहीं है। एक सहजता से, एक सरलता से जो रास्ता वास्तव में मिलना चाहिए था उसमें थोड़ी सी अड़चने हैं। इसका कारण है आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है।
और उसके कारण जीवन के तमाम आयामों पे इसका प्रभाव पड़ रहा है। कहीं ना कहीं आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपकी जो जीवन की खुशहाली है, जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, इन चीज़ों की हल्के रूप में चिंता करनी पड़ रही है। अब इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे। यदि आप दिव्य सूर्य क्रिया प्रॉपर तरीके से करते हैं तो निश्चित रूप से आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएँगे और उसका जो प्रभाव है वो आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी हो जाएगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा, यकीन मानिएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। तो करके देखिएगा, बहुत अच्छा जो है आपको जीवन में रियलाइज महसूस होगा। इसके बारे में हमने बता दिया है। थोड़ा आपका अगर चंद्रमा देखें, चंद्रमा बहुत ज़्यादा अनबैलेंस हो रहा है। इसकी वजह से जो बड़ी यात्राएं हैं उनमें अड़चने आ सकती हैं, क्योंकि ये इससे यात्राएं देखी जाती हैं। धर्म का क्षेत्र है, मन का कारक है और सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की ताकत रखता है। और यही एक चीज़ है जो आपकी हथेली में बहुत ज़्यादा अनबैलेंस है। इसकी वजह से मन गड़बड़ रहेगा, मानसिक परेशानी जरूर बनाएगा। ये कई बार भावुकता आ सकती है या इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं। हो सकता है मन व्याकुल हो जाए, मन भटक जाए, मन उचाट रहे या कार्यों में मन न लगे। और अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का आप ध्यान रखेंगे। कहीं ना कहीं पेट से संबंधित परेशानियां उभर सकती हैं और नींद आने में दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। कोशिश करें जितना ज़्यादा पानी आप पी सके उतना ज़्यादा पानी का सेवन करें और भगवान शिव की निरंतर पूजा करें, तो इसमें आपको बहुत अच्छा राहत महसूस होगी। बाकी उपाय मैं लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।